इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं यूपी बोर्ड 2021 हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का रिजल्ट कैसे देखा जाता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर टाइप करना है U P M S P. Type करने के बाद सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद सबसे ऊपर वाले वेबसाइट पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ अगर आप हाई स्कूल का रिज़ल्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आप इंटरमीडिएट का रिज़ल्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का पेज दिखाई देगा। यहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आप स्क्रॉल करके भी अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर टाइप करके भी आप डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर अपना रोल नंबर भर देना है। तो यहाँ पर मैं अपना रोल नंबर भर लेता हूँ। रोल नंबर भरने के बाद आपको व्यू रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। व्यू रिजल्ट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपका रिजल्ट आपके सामने आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप अपना रोल नंबर देख सकते हैं, अपना नाम यहाँ से देख सकते हैं और अपने माता का नाम देख सकते हैं और यहाँ पर आप, आपको अपने पिता का नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप डेट ऑफ बर्थ देख सकते हैं और डिस्ट्रिक्ट का कोड और स्कूल का कोड देख सकते हैं और यहाँ से आप देख सकते हैं आप कौन से सब्जेक्ट में कितना नंबर आप पाए हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।